नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हैं A.A.S. अगडमियो में हूँ आपके साथ अर्विन दोस्तो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे मद्विदी शिक्षभरती वर्फ तीन के लिए परियावरन का प्रेक्टिस सेट्स दोस्तो हमने सभी सब्जक के प्रेक्टिस सेट्स अपलोड कर चुके हैं और दोस्तो एदी आपने सभी सब्जक के प्रेक्टिस सेट्स नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल की प्ले लिस्ट में जाईगा पिले लिस्ट में आपको हिंदी, परियावरण, बाल बिकास और गड़ित सभी के वीडियोस मिल जाएंगे दोस्तो एक प्रक्टिसेट्स बहुत ही मुष्टा एंपी हैं जो परिक्षा की दिरिष्टी से आपको एक अच्छा इसको करने में काफी मदद करेंगे दोस्तो एदी आपने एस अकेडमी के बने हुई नोट्स नहीं परचेस किये तो नोट्स जरूर परचेस कर लें जो आपके लिए एक सफलता में काफी मदद करेंगे चले दोस्तो हम स्टार्ट करते हैं कोश्चन करमांक पहला परियाब रण से अभीपिराए उन समस्त खाली स्थान से है जिनका प्रित्यक्षी प्रभाव मानव पर पढ़ता है सक्तियों से प्रक्रियाओं से और तत्यों से तो ध्यान रखेगा इस खाली स्थान में जो भरा जाएगा परियाब रण से अभीपिराए उन समस्त मतलब सभी सक्तियों प्रक्रियाओं तथा तत्यों से है जो इनका प्रित्यक्षी प्रभाव मानव पर पढ़ता है इसलिए ओप्सर नंबर डी आंसर इसका सही रहेगा नेक्स्ट कोशन है आपका परियाब रण के खाली स्थान घटक परसपर किरिया द्वारा जेव मंडल की रचना करते हैं तो इसलिए ओप्सर नंबर सी आंसर सही होगा इदर आएगा परियाब रण के ये तत्था भी दोनो यानि घटक मतलब दोनों घटक आ सकते हैं जेव और अजेव दोनों घटक परसपर किरिया द्वारा जेव मंडल की रचना करते हैं ठीक है चली नेक्स्ट कोशन है आपका प्रित्वी तत्था भाई मंडल का वह भाग जिसमें सभी प्रकार के खाली स्थान बिदमान होते हैं परिया बरण के जेव मंडल में आता है क्या होता है कि प्रित्वी तत्था भाई मंडल का वह भाग जिसमें सभी प्रकार के जीव जन्तु बनस्पतियां उप्रोक्त सभी विदमान होते हैं और परियाबरण के जिव मंडल में आता है, इसलिए इसका option number D answer सही रहेगा, क्योंकि जीव, जन्तु और बनस्पती जब तीनों चीजें हमारे इस परियाबरण में बिदमान होते हैं, बाई मंडल में बिदमान होते हैं, तभी हमारे परियाबरण के जिव मंडल में इस सभी आते हैं, नेक्स्ट कोशन है, इस्थल मंडल की बाहर सतह जो हमारे परियाबरण का निर्मार करती है, खाली स्थान नामों से जाना जाता है, मतलब इस्थल मंडल की जो बाहरी सतह होती है, जो हमारे परियाबरण का निर्मार करती है, उसको हम किस नाम से जानते हैं, महादी पहाड और मरूश्थल यह हमारी सभी क्या होती हैं बाहरी सताय होती हैं इन सभी नामों से हम इसको जान सकते हैं इसलिए option number D answer आपका सही होगा next question है आपका स्रिष्टी खाली स्थान प्रदान करने में बायु मंदलिये तत्तों की सरवच भूमका होती है इन स्रिष्टी को प्रदान करने में बायु मंदलिये तत्तों की सरवच भूमका होती है जीवन प्रदान करने में या मृत्तियु प्रदान करने में या उपाहार प्रदान करने में इन मेंसे कोई नहीं तो स्रिष्टी को क्या होगा जीवन प्रदान करने में बायू मंडलिये तत्यों की सर्वो चुभूम का होती है इसलिए option number ए अंसर सही होगा next question है बायू मंडल में जीवन दाई जैसे खाली स्थान सूर्प्रकास और उर्जा आधी पाई जाती है यहनि कि जीवन दाई मतलब यदि हम उसको नहीं ले पाएंगे हम उसको नहीं पापाएंगे तो समझेगा हमारा जीवन नहीं रह पाएगा oxygen, nitrogen, carbon dioxide या उपयोग सभी तो द्यान रखना बायू मंडल में जीवन दाई जैसे oxygen, nitrogen, carbon dioxide यदि यह तीनों गैसे नहीं होगी तो हमारा जीवन संभाव नहीं है तीनों चीजों की आवज सकता है oxygen की भी आवज सकता है, उतनी ही nitrogen की आवज सकता है उतनी carbon dioxide की आवज सकता है लेकिन यहाँ पर oxygen की भी बहुत आवश्यक्त होती हम तो oxygen नहीं होगी तो हम क्या करेंगे सासी नहीं ले पाएंगे है ना और यह हमारे पेड करवंड आक्षाइड नहीं लेंगे तो हमारे बाई मंडल में क्या होगी करवंड आक्षाइड वरी रहेगी तो हम लोग फिर मन्नुक्सान में रहेंगे तो इसलिए इस सभी चीज़ें होना आवस्चक ह तो option number D answer इसका सही रहेगा next question है बाईव मंडल ये तत्तों को घेरे हुए है बाईव मंडल ये तत्तों को कौन घेरे हुए है इस्थल मंडल, जल मंडल, इस्थल तत्ता जल मंडल दोनो इन में से कोई नहीं तो ध्यान रखना बायू मंदली तत्यों को हमारे इस्थल मंदल तथा जल मंदल इस दोनों घेरे हुए है नेक्स्ट कोईशन है आपका बायू मंदल के तत्यों का समुच्च जो बायू मंदल के तत्यों का समुच्च क्या कहलाता है जलबायू, मासल, मौसम और जलबायू इन में से कोई नहीं तो हमारे जो बायू मंडल का जो समुच्च है उनका जोड़ा है वो उसको हम क्या कहते हैं मौसम और जलबायू यहनी कि मौसम और जलबायू के समुच्च कहलाता है बायू मंडल के तत्यों का ठीक है नेक्स्ट कोशन है बाई मंडली तत्यों के खाली स्थान के कारण प्रित्वी के धरातल पर विभिन प्रकार की बनस्पतियां तथा जीप पाए जाते हैं वो कैसे होते हैं आसमान बित्रण समान बित्रण ठोस बित्रण इनमें से कोई नहीं तो इसका आंसर आप मुझे कमेट बॉक्स में लिख की बताएगा किस का अंसर क्या होगा नेक्स्ट कोशन है खाली स्थान द्वारा मानव अपने परियावण contemporary के घ्यान में विध्धी कर रहा है जाच विदी द्वारा भूल विधी द्वारा जाच एवं भूल विधी द्वारा दोनों द्वारा इनमें से को है Option Number C आंसर इसका प्र शहीर है va नेक्स्ट कॉश्चन नहGood G परियाष्वन महींकर स्प्र Goチ gibt स्थ्चिश्प a प किकल कई द्यानर रखी कि इसका जो सही आंसर होगा अन्य जीवों के समान मानावी प्र्याभराण का एक खquez का हमारे मानाव 하는데 द्यान रखिए साथ तो नहीं क्यों परियाबरन से अलग रहते हों तो option number इसका ए आंसर सही रहेगा इस प्रकाल का question जरूर पूछा जाएगा ध्यान रखना इस सीटेट से related question इस तरीके के question सीटेट हैं पूछे जाते हैं नेमल लिखित में से किसके अनुसार परियाबरन एक बाहर सकती है जो हमें प्रभावित करती है यानि कौन सी सकती इन चारों के अनुसार है जो हमारे लिए वो प्रभावित करती है तो किसका सही आंसर कौन सा होगा E.J.Ross ठीक है option number C आंसर आपका सही रहेगा next question है परियाबरन वह सब कुछ है जो किसी जीव या बस्तू को चारों और से घेरे रहता है और उसे प्रित्यक्ष रूप से प्रभावित करता है या कथन किसका है इसका आंसर आप लोग मुझे बताना comment box में लिखे किसका सही आंसर क्या होगा ठीक है चले next question देखेंगे परियाबरन व्यक्ति के खाली स्थान स्वस्थ को बहुत प्रभावित करता है परियाबरन व्यक्ति के किसको स्वस्थ को बहुत प्रभावित करता है मतलब मानसिक स्वस्थ को या संबेगात्मक स्वस्थ को या सारेरिक स्वस्थ को या इन में से कोई नहीं तो ध्यान रख क्यrok हैं कर दोठेखर wanna टोड़ेगा जो परियाबरान होता है यह हमारे सारी ऩीदिक स्वास्थ को बहुत प्रभाभिद करता है इसलिए और शेयो नंबर सिश्का सही रहेगा नेक्स कोशिन ने परियाबरान कितने प्रकार का होता है, दो, तीन, चार, पांच, तो परियाबरन हमारा दो प्रकार का होता है, इस खाली स्थान में दो आ जाएगा, तो परियाबरन कितने प्रकार का, दो प्रकार का होता है, भोतिक परियाबरन को खाली स्थान परियाबरन भी कह सकते हैं, जो भोतिक परियाबरन भी कह सकते हैं इसलिए option number c answer दर पे आईगा next question है जेव की परियाबरन को खालिस्तान भागों में बाटा जा सकता है जो जेव की परियाबरन हैते हैं इनको हम कौन से भागों बाट सकते हैं उत्पादक, बोक्ता, बिरासक या उप्रोप तो इसका जो सही आंसर होगा हम किसे बाट सकते हैं दोनों में बाट सकते हैं दोनों में कौन-कौन से बाट सकते हैं इसके लिए जेव की परियाबरन को उत्पादक, उप्भोक्ता और बिनासक हम इन तीनों में बाट सकते हैं इसलिए option number इसका प्राक्रित परियबरनम के खाली स्थान प्रमुप घटक हैं परियबरनम के घटक कुंठ से हैं प्राकरित कि chi भूमी यह तीनों आएंगे देखेगा प्राकृतिक पर्याबरण में तो पानी भी आता है हवा भी आती है हमारा जमीन भूमी भी आती है इसलिए यह तीनों चीज़ें आएंगी तो अप्शन नमर्डी अंसर आपका सही रहेगा नेक्स्ट कोशन है खाली स्थान हमारे प्राकृतिक पर्याबरण के अंग है प्राकृतिक पर्याबरण के अंग प्राकृतिक पर्याबरण के अंग प्राकृतिक पर्याबरण के पानी धूप इर्मे से कोई नहीं तो ध्यान रखेगा हमारे जो प्राकृतिक पर्याबरण के जो अंग है वो पेड़ पौधे हैं एदि पेड़ पौधे नहीं होंगे तो हमारा पर्याबरण नहीं हो सकता है ना option number a answer सही रहेगा next question है पर्याबरण प्रिदूशन के मुख्य घटक कौन से है जो पर्याबरण प्रिदूशन है जेल प्रिदूशन बाई प्रिदूशन धौनी प्रिदूशन इन तीनों से क्या होता है हमारा पर्याबरण प्रिदूशित होता है तो option number d answer मतलब है सभी होगा ठीक है तो option number d answer आपके लिए सही रहेगा next question देखेंगे हम बाई प्रिदूशन की समस्या बाई प्रिदूशन की जो समस्या है खाली स्थान प्रिदूशन में भी अधिक जटिल है मतलब जो बाई प्रिदूशन की समस्या डेस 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 यहनी खाली स्थान है प्रदूशन से भी अधिक जटल है जल बायू एंत्रों ध्वनी या इन में से कोई नहीं तो ध्यान रखना बायू प्रदूशन की जो समस्या है वह जल प्रदूशन से भी अधिक जटल है क्योंकि बायू प्रदूशन यह ज़्यादा इसलिए option numbers का a answer सही होगा next है सिक्षा के दुवारा खाली स्थान की सिक्षा अध्यापक के सही होग के बिना दी ही नहीं जा सकती मतलब सिक्षा के दुवारा खाली स्थान की सिक्षा अध्यापक के सही होग के बिना दे ही नहीं जा सकती समाज की सिक्षा अच्छे पर्याबरण की सिक्षा या मनोवग्यानिक सिक्षा या इनिमेसी कोई नहीं तो अब आप कोई बात पता होगा कि हम पढ़ क्या रहे है पहले तो पर्याबरण पढ़ रहे है तो इसमें पर्याबरण से related questions आएगा तो सिक्षा के दवारा अच्छे पर्याबरण की सिक्षा अध्यापक की सही हो के बिना दी ही नहीं जा सकती इसलिए option number B answer सही होता यदि हम बालविकास की पढ़ रहे होते तो बालविकास में को option number C answer इसका सही हो जाता या फिर A option सही होता बट A B option सही नहीं होता चलिए नेस्ट कोशन है स्वास्थ विज्ञान के अंतरगत सुद्ध जल का महत बासुद जल से उत्पन रोगों का अध्यन किया जाता है यह असध है सथ है यह अनिश्यत है यह इनमें से कोई नहीं है तो यह अनिश्यत है इस सत्य तो हम नहीं कह सकते हैं बट इसमें अनिश्यत हो सकता है इसलिए option number C answer इसका सही होगा next question है प्राकृतिक परियाबरान के साथ संस्कृतिक परियाबरान को जोड़ कर किसकी संग्या दी गई है जैवक परियाबरान की बहुगोलिक परियाबरान की या जलवायू की या इनमें से कोई नहीं तो देखो अब कौशे नहीं समझ में आ जाता है जलवायू से तो बात हो नहीं रहे तरपे अब भोगोलिक हमारा परियाबरान होता है और जैवक परियाबरान होता है तो अब प्राकृतिक परियाबरान के साथ संस्कृतिक परियाबरान को जोड़ कर किसकी संग्या दी जा सकती है या तो आपको जैवक परियाबरान और भ इसी भुभाग के बायू मंडल की दसा जैसे तापपान, वर्षा, आद्रता, बायू की दसा, बायू दाब आदी के बार्शिक ओसत को क्या कहा जा सकता है या क्या कहते हैं प्राकृतिक बनस्पति, इस्थलकृति, जल वायू या जल रासियां तो इसका जो सही आंसर होगा भ इसरे option number C answer सही रहेगा ठीक है तो चले दूस्तों हमने यहाँ पर practice sets finish कर लिया है next practice sets हम आपके लिए बहुत चल्दी लेकर आएंगे और अधि आप हमारे चैनल पर new है तो चैनल को subscribe कर लीजेगा जिससे हमारे आने वाले latest सभी वीडियो आपके लिए मिलते रहेंगे और इस